नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे DRDO और TATA के द्वारा मिलकर डिजाइन किए गए और इंडिया में ही बनाए गए eight wheeled ARMOURED PERSONNEL CARRIER के बारे में, और इसके ट्रायल भी शुरू हो चुके हैं Ladakh के अंदर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पिछले कुछ हफ्तों से इंडियन आर्मी पूरी तरह से तैयारी कर रही है और अपने सबसे ज्यादा एफिशिएंट इक्विपमेंट को लगा रही है Ladakh के अंदर, ताकि अगर उसका सामना चाइना की पीपल्स लिबरेशन आर्मी से होता है तो वह पूरी तरह से तैयार हो। और इसी के मद्देनजर जो eight wheeled ARMOURED PERSONNEL CARRIER बनाया गया है हमारी इन्फेंट्री ट्रूप्स के लिए, वो लेह के अंदर Trials के अंदर है। दोस्तों ये vehicle high altitude winter trial से गुजरेगा और ये हमारी ट्रूप्स को ट्रांसपोर्ट करने के अंदर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होगा और साथ ही स्ट्रेटेजिक हाइट को ऑक्यूपाई करने के अंदर भी मदद कर सकता है। और इसके अलावा इसे डेप्सांग के एरिया के अंदर भी टेस्ट किया जाएगा, स्पेशली दोस्तों इसके इंजन की फंक्शनिंग को देखने के लिए। और दोस्तों रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इन नए स्टेशन कैरियर का सफलतापूर्वक एग्जामिनेशन हो जाना हमें नए एडवांस इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल को देने का एक कारण बन सकता है। और दोस्तों अगर हम इन व्हीकल्स की खासियत के बारे में बात करें तो ये बहुत ही इजीली ऑपरेट होते हैं, ये बहुत ही क्विकर हैं, बहुत ही फास्टली ये कहीं भी पहुंच सकते हैं। इनकी एम्फीबियस नेचर है, इन्हें कहीं भी दोस्तों एयरलिफ्ट किया जा सकता है आसानी से, और बहुत से वाइटल पॉइंट जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर है वहां इन्हें इजीली ले जाया जा सकता है। और दोस्तों ये भी कहा गया है कि इन व्हीकल्स को पेंगोंग सो लेक और इसके अलावा चुमार और दौलत बेग ओल्डी के नजदीक भी लगाया जा सकता है ताकि हमारी आर्म्ड फोर्सेस को बल मिले। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसे DRDO ने ही डिजाइन किया है और बनाया है, और ये हमारे गवर्नमेंट के जो नए कदम उठाए जा रहे हैं सेल्फ रिलायंट या फिर कहें कि आत्मनिर्भर भारत के लिए defence सेक्टर में, उसके लिए ये बहुत बड़ा कदम साबित होगा। धन्यवाद, जय हिंद।